नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपके पास भी e sharm card है तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा वॉच करेगा, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा घोषणा की गई है कि पाँच पाँच सौ रुपये प्रति माह e sharm card धारकों को दिए जाएंगे। साथ ही दोस्तों 2 लाख रुपए का बीमा भी दिया जाएगा और इस e sharm card से 16 योजनाओं का लाभ भी दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों एक श्रम कार्ड और लाभ कई प्रकार के आपको मिलने जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी e sharm card है तो इस वीडियो को आप पूरा वॉच करेगा, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि उत्तर प्रदेश में कितने e sharm card धारकों को, कितने व्यक्तियों को यहाँ पर लाभ मिलने जा रहा है। दोस्तों भारत देश में यह चाहे आप कहीं भी किसी भी राज्य में रहते हैं उसी राज्य में आप लाभ ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि जो पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे वह केवल और केवल उत्तर प्रदेश के निवासियों को ही मिलने वाले हैं। दोस्तों 2 लाख रुपए और 16 बड़ी योजनाओं का लाभ चाहे आप किसी भी राज्य में रहते हैं वहीं से ही आप यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों किस प्रकार से लाभ दिया जाएगा और मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी e sharm card धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुका हूँ, जो कि मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाला हूँ। अगर आपका अभी तक e sharm card नहीं बना है तो आपको कैसे बनवाना है, कैसे बनाना है और किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होगी वह मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा घोषणा की गई है कि मजदूरों को प्रति माह पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। दोस्तों अब तक करीब एक तिमाही से अधिक श्रमिकों के पास श्रम कार्ड हो चुके हैं और भारत देश में करीब 38 करोड़ असंगठित कर्मियों का इस पोर्टल पर यानी कि ई श्रम पोर्टल पर registration होना है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक 13 करोड़ से अधिक कामगार registration करा चुके हैं। दोस्तों जब से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा घोषणा की गई है कि पाँच पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे, तब से दोस्तों e sharm card धारकों की काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है, यानी कि e sharm card बहुत अधिक बनाए जा रहे हैं। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिन shramik card धारकों ने अपने कार्ड बनवाए हुए हैं, यानी कि जिन व्यक्तियों ने अपने shramik card बनवा लिया है, उनको B P S B Y के तहत 2 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर भी दिया जाएगा। दोस्तों, खुदा ना चाहे अगर आपकी कहीं पर दुर्घटना हो जाती है तो सरकार आपको 2 लाख रुपए देगी, या फिर कोई हाथ या फिर शरीर का कोई अंग डैमेज हो जाता है तभी दोस्तों आपको यहाँ पर 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। भविष्य में असंगठित कामगारों के सभी सामाजिक सुरक्षा लाभ इस पोर्टल के माध्यम से प्रदान किए जाएंगे। दोस्तों, इसकी पहल उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कर दिया है। यानी कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा e sharm card बन रहे हैं, जो कि उत्तर प्रदेश पहले नंबर पर है। वहीं दोस्तों, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने घोषणा की है कि मार्च तक असंगठित क्षेत्र के 13 करोड़ से अधिक मजदूरों को पाँच पाँच सौ रुपये खाते में 31 मार्च 2022 तक भेजे जाएंगे। यानी कि दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक e sharm card बनाए जा रहे हैं और उनकी संख्या आप यहाँ पर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में जिन shramik card धारकों को लाभ मिलने वाला है उनकी संख्या यहाँ पर 3 करोड़ से भी अधिक है। यानी कि 3 करोड़ ऐसे मजदूरों को यहाँ पर लाभ मिलने जा रहा है जिनको पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। दोस्तों, जिन व्यक्तियों ने e sharm card बनवाया हुआ है उनको यह लाभ दिया जाएगा। यानी कि जिन व्यक्तियों ने अभी तक e sharm card नहीं बनवाया है वह जल्द से जल्द बनवा सकते हैं और वह भी इस लाभ में शामिल हो सकते हैं। दोस्तों, उनको 16 बड़ी योजनाओं का भी लाभ दिया जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको वह योजना भी बताई जाए तो सीधे आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो हमने इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाई हुई है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जिसमें एक एक चैनल के बारे में, सॉरी, एक एक योजना के बारे में आपको बताया गया है कि किस योजना के अंतर्गत क्या लाभ दिया जाता है। अगर आप भी वह लाभ लेना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि registration कैसे होते हैं और कितना लाभ उनको में मिलेगा, तो दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अगर आप निवासी हैं तो आपको पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे, या फिर अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो आप 500 रुपये का लाभ नहीं उठा पाएंगे, बल्कि दोस्तों आप 2 लाख रुपए का कवर बीमा का लाभ ले सकते हैं और जो 16 बड़ी योजनाएं हैं, जितना भी लाभ उन योजनाओं के अंतर्गत आता है वह सभी आप ले सकते हैं। वहीं दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत देश में ऐसे 5 टॉप राज्य हैं जिसमें पहला राज्य उत्तर प्रदेश है, यानी कि नंबर 1 पर जो प्रदेश आता है वह उत्तर प्रदेश है। यहाँ पर दोस्तों तीन पॉइंट यानी कि तीन करोड़ तैंतीस लाख से अधिक लोगों के पास e sharm card हो चुका है। वहीं दोस्तों दूसरे नंबर पर बंगाल है, जहां पर 2 करोड़ इकतीस लाख registration हो चुके हैं।
मैं दोस्तों एक करोड़ सैंतीस लाख लोगों के साथ बिहार तीसरे नंबर पर है और चौथे नंबर पर यहाँ पर दिया गया है उड़ीसा। और दोस्तों पांचवें पर झारखंड है। रजिस्ट्रेशन करने वाले जो यहाँ पर महिला और पुरुष है उनकी संख्या भी यहाँ पर दी गई है। बावन पॉइंट बावन फीसदी महिलाएं हैं जो कि रजिस्ट्रेशन करा रही हैं और जबकि दोस्तों यहाँ पर सैंतालीस पॉइंट सैंतालीस पॉइंट अड़तीस फीसदी पुरुष है जो कि यहाँ पर e sharm card बनवा रहे हैं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ज़्यादा जो संख्या यहाँ पर दी गई है वह महिलाओं की है। महिलाएं सबसे ज़्यादा e sharm card बनवा रही हैं। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको किन दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। तो चलिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक e sharm card नहीं बनवाया है तो आपको किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होने वाली है वह भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो दोस्तों e sharm card पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, जो कि मोबाइल यानी कि आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आधार कार्ड से जुड़ा हुआ हो। यानी दोस्तों आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए और एक मोबाइल नंबर, और मोबाइल नंबर आपके पास वही होना चाहिए जो कि आपके आधार कार्ड से लिंक है। दोस्तों यदि किसी कामगार के पास आधार कार्ड से लिंक हुआ मोबाइल नंबर नहीं है, आपके आधार कार्ड में कोई और नंबर है और वह नंबर आपके पास नहीं है, तो दोस्तों आप निकटतम किसी भी सीएससी केंद्र पर जाकर, जन सेवा केंद्र पर जाकर आप अपने आधार कार्ड को अपडेट करवा सकते हैं, उसमें अपना नंबर ऐड करवा सकते हैं, अपना नंबर लिंक करवा सकते हैं, बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण के माध्यम से पंजीकरण आप करा सकते हैं। दोस्तों आप किसी भी नज़दीकी सीएससी केंद्र पर जाइएगा और वहां पर आप अपने आधार कार्ड में अपना नंबर ऐड करवाइएगा, तभी आपका e sharm card बन सकेगा। दोस्तों यहाँ पर सोलह बड़ी योजनाओं का लाभ भी दिया जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि एक बार फिर से आपके सामने एक प्रॉपर वीडियो बनाकर लाई जाए जिसमें आपको योजनाओं का लाभ बताया जाए और एक एक योजना में क्या लाभ दिया जाता है, कितना लाभ दिया जाता है, तो अगर आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा, तभी हम आपके लिए जल्द से जल्द यह प्रॉपर जानकारी लेकर हाजिर हो सकेंगे। तो ये थे आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। निवेदन यही करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।